Newsleaders को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाना ना भूलें। नमस्कार, आप देख रहे हैं Newsleaders और मैं हूं आपके साथ जफर अशरफी। एक बड़ी खबर है अरुण यादव के भाजपा में जाने को लेकर उठ रही चर्चा पर। अरुण यादव ने विराम लगाकर उन लोगों को जवाब देते हुए कहा है कि मेरे खून में कांग्रेस की विचारधारा प्रवाहित होती है, मैं कोई सिंधिया नहीं हूं जो पार्टी से बगावत करूंगा। गौरतलब है कि मध्य प्रदेश कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष अरुण यादव को लेकर ये बात सोशल मीडिया पर कई बार उठती रहती है कि वे भाजपा का दामन थाम सकते हैं। जैसे जैसे खंडवा उपचुनाव नजदीक आ रहे हैं, वैसे वैसे ही अरुण यादव के भाजपा में जाने को चल रही चर्चा सोशल मीडिया की सुर्खियां बन जाती है। लेकिन मध्य प्रदेश के दिग्गज नेता अरुण यादव ने अफवाह फैलाने वालों को रविवार ट्वीट कर जवाब देते हुए कहा है कि मेरे शरीर व परिवार के रक्त की एक एक बूंद में कांग्रेस विचारधारा का प्रवाह होता है। मुझ सहित समूचे परिवार के नाम के आगे यादव लिखी जाता है, सिंधिया नहीं। अलगाववादी ताकतों को मुंह की खानी पड़ेगी। अब ट्वीट पर सियासत गर्मा गई है और अरुण यादव के इस ट्वीट पर शाबाशी देते हुए कांग्रेस ने ने, कांग्रेस के नेता व पूर्व सीएम दिग्विजय सिंह ने लिखा है कि शाबाश अरुण, आपसे यही हम सभी लोगों की उम्मीद है। कहा जा रहा है कि अरुण यादव ने अपने ट्वीट में जानबूझकर सिंधिया का नाम लेकर खुद की विश्वसनीयता को बनाने की कोशिश की है। जी हां, अरुण यादव ने ऐसे समय ये ट्वीट किया है जब मध्य प्रदेश में लगातार ये अफवाहें उड़ रही थी कि अरुण यादव बीजेपी के संपर्क में हैं और जल्द ही वे कांग्रेस छोड़ देंगे। इसका कारण ये भी बताया जा रहा था कि खंडवा लोकसभा उपचुनाव में अरुण यादव की दावेदारी मजबूत है, लेकिन कमलनाथ इस बात पर सहमत नहीं है। इसी बात को लेकर दोनों नेताओं में मनमुटाव भी बना हुआ है और पिछले दिनों भोपाल में हुई कांग्रेस की बैठक में अरुण यादव उपस्थित नहीं थे, जिसने इस नाराजगी की पुष्टि कर दी है। कहा जा रहा है कि अरुण यादव इस बात को लेकर भी प्रदेश के शत प्रतिशत नेताओं से खफा है जो खंडवा उपचुनाव में किसी आदिवासी उम्मीदवारी की पैरवी करते दिख रहे हैं और आदिवासी जन संगठनों के नेताओं के मार्फत अरुण यादव की दावेदारी को कमजोर साबित करने में लगे हैं। अब देखना यह होगा कि यादव के ट्वीट के बाद उनके विरोधियों का अगला कदम क्या होगा। तो बने रहिए तब तक के लिए Newsleaders के साथ।